सब्सक्राइब कीजिए pets plaza चैनल को, उसके साथ बेल आइकॉन को भी दबा दीजिए लेटेस्ट डॉग वीडियो सबसे पहले पाने के लिए। जय हिंद फ्रेंड, मैं हूं आपका दोस्त आज का होस्ट करण प्रसाद और आप देख रहे हैं आपका favourite YouTube channel Pets Plaza. आज मैं welcome करता हूं अनदर वीडियो के साथ। आज का जो वीडियो है काफ़ी प्यारा, काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाला। जैसे कि मैंने बहुत सारे डॉग के ऊपर, प्राइस के ऊपर, प्राइस डिफरेंस के ऊपर वीडियोस बनाया है, तो आप लोग सभी लोग ने बहुत प्यार दिया उस वीडियो को। तो आज मैं एक ऐसा प्राइस के ऊपर वीडियो बनाने वाला हूं जो कि है इंग्लिश cocker spaniel के ऊपर। तो बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाला, वीडियो का एंड तक देखें। आज मैं आपको बताऊंगा इंग्लिश cocker spaniel का क्या प्राइस हो सकता है, कितना प्राइस हो सकता है और उसके बारे में कुछ डिटेल्स बताऊंगा जो कि शायद ही आपको पता हो। तो अब बात करते हैं इंग्लिश cocker spaniel के बारे में। फर्स्ट बात करते हैं, दो टाइप के cocker spaniel होते हैं। एक होता है इंग्लिश cocker spaniel जो कि साइज़ में थोड़े बड़े होते हैं, और दूसरा होता है अमेरिकन cocker spaniel जो कि साइज़ में थोड़े छोटे होते हैं। तो आज का जो टॉपिक है वो इंग्लिश cocker spaniel के ऊपर है, इंग्लिश cocker spaniel प्राइस के ऊपर 2021 के। तो फर्स्ट आपको बताते हैं कि इंग्लिश cocker spaniel का नाम कहाँ से मिला, उनका जो हिस्ट्री है वो कहाँ से मिला। इंग्लिश cocker spaniel जो है थे वो एक हंटिंग डॉग ब्रीड है, मतलब हंटिंग के लिए बनाया गया था। एक बर्ड है जिसका नाम है वुडकॉक, उसको हंटिंग करने के लिए इंग्लिश cocker spaniel स्पेशली बना गया था। मतलब उस उस बर्ड को हंट करने के लिए एक इंग्लिश इंग्लिश में वहाँ पर फर्स्ट इसको ब्रीड किया गया था। इनका जो ओरिजिन है आप समझ ही सकते हो, इनका जो ओरिजिन है वो इंग्लिश का इंग्लिश में है, इंग्लैंड में है, तो वहाँ का ओरिजिन है इनका। और ये बहुत अच्छे, बहुत लवेबल डॉग ब्रीड होते हैं। ये एक फैमिली डॉग भी है। इनका यदि ओरिजिन की बात की, इनके हाइट की बात की जाए तो इनका जो मेल का हाइट होता है वो 38 सेंटीमीटर से लेके 43 सेंटीमीटर के आसपास जाता है। और यदि फीमेल की बात की जाए तो 36 सेंटीमीटर से लेके 41 सेंटीमीटर के आसपास चला जाता है, जो कि। और यदि इनकी नेचर की बात की जाए तो बहुत अच्छा नेचर होता है, बहुत अच्छे लवेबल फैमिली ब्रीड होते हैं। यदि स्पेशली अब इंडिया में बात की जाए तो इंडिया में काफ़ी लोग पसंद करते हैं क्योंकि इनका जो मेंटेनेंस है बहुत ज़्यादा हाई मेंटेनेंस भी नहीं है और इनका बहुत ज़्यादा लो मेंटेनेंस भी नहीं है। तो यदि आपको एक डॉग के ऊपर आप टाइम दे सकते हो तो ये डॉग आपके लिए परफेक्ट डॉग है, क्योंकि बहुत सारे फ्रेंड इनको पसंद करते हैं। ये एक मीडियम साइज़ का डॉग ब्रीड है। और यदि इंग्लिश cocker spaniel की बात की जाए तो एक मीडियम साइज़ का डॉग ब्रीड है। और अमेरिकन cocker spaniel की बात की जाए तो वो स्मॉल साइज़ के डॉग ब्रीड है।
ये अमेरिकन में क्या होता है, इंग्लिश में क्या होता है, उनका जो फेस होता है वो थोड़ा लंबा का तरफ होता है, मतलब बड़े बड़ा फेस होता है। और अमेरिकन में होता है उनका जो फेस होता है वो शॉर्ट नाउज में होता है, शॉर्ट शॉर्ट फेस में होता है और उनका जो हेयर होता है वो काफ़ी बड़ा होता है। और इनकी यदि केयर की बात की जाए तो केयर वैसा कुछ केयर नहीं है, वैसा कुछ केयर आपको नहीं करवाना करना पड़ता है। जैसे कि आपके घर पे कोई फैमिली मेम्बर है, जैसे कि आपका डॉग है, तो जैसे आप नॉर्मली केयर करते हो, जैसे नॉर्मली आप रखते हो फूड देना या करना, वैसे देना पड़ता है। बट इनको थोड़ा मेंटेनेंस की ज़रूरत होती है, क्योंकि इनका जो आप हेयर देख सकते हो, हेयर काफ़ी बड़े होते हैं, स्पेशली ईयर के तरफ। ईयर को आपको अच्छा सपोर्ट देना पड़ता है, ईयर को आपको रेगुलर वीक में एक से दो बार आपको क्लीनिंग करवाना पड़ेगा। ब्रशिंग आप दो दिन में एक बार कर सकते हो, क्योंकि मैंने मेरे बहुत सारे ऐसे ब्रीडर हैं जिनसे मेरा बात होता है cocker spaniel के बारे में, तो उनको ऐसा मतलब ऐसा उन्होंने बोला गया है कि यदि आप दूसरे जैसे गोल्डन रिट्रीवर होते हैं, जर्मन शेफर्ड होते हैं लॉन्ग कोट में, उनको आप डेली ब्रशिंग कर सकते हो, बट cocker spaniel में वैसा उनको मेंटेनेंस नहीं करना पड़ता। यदि आप दो दिन में एक बार ही ब्रश करोगे तो उनके लिए परफेक्ट है, आप उनको रख सकते हो। और इनकी डाइट की बात की जाए तो नॉर्मल डाइट है, जैसे आप एक नॉर्मल डॉग को, लैब्राडोर को आप रख देते हो, लैब्राडोर को तो आप नॉर्मल डाइट भी रख सकते हो, घर के डाइट पे भी रख सकते हो या ड्राई फूड पे भी रख सकते हो। उसके साथ एक अलग सप्लीमेंट देना पड़ेगा आपको, omega three, omega six, omega nine fatty acid का एक सप्लीमेंट आपको देना पड़ेगा। वो सप्लीमेंट आप शॉप से किन सकते हो या आप वर्जिन कोकोनट ऑयल के माध्यम से भी आप दे सकते हो, तो वो वहाँ पर हो गया आपका। और यदि इनकी प्राइस की बात की, जो मेन टॉपिक है वो प्राइस की बात की जाए तो हमारे कोलकाता के साइड में तो ट्वेल्व थाउजेंड से लेके एट्टीन थाउजेंड तक आपको एक अच्छा इंग्लिश cocker spaniel आपको मिल जाएगा, जो कि बहुत अच्छे क्वालिटी और अच्छे ब्लड लाइन के साथ मिल जाएगा। यदि आप के सी आई रजिस्टर लेना चाहते हो तो ट्वेंटी थाउजेंड के आसपास से स्टार्टिंग होगा, वो डिपेंड होगा क्वालिटी कहाँ तक जाता है, जो कि आपका ब्लड लाइन और उनके मदर फादर पे डिपेंड करता है। अब बात करते हैं इनके कलर के ऊपर, तो इन पे बहुत डिफरेंट डिफरेंट कलर आते हैं, बहुत कलर पे आते हैं। जैसे कि आप जर्मन शेफर्ड देख सकते हो कि आपको हर एक कलर में आपको अवेलेबल हो जाता है, तो वैसे इंग्लिश cocker spaniel में भी बहुत सारे कलर अवेलेबल हो जाते हैं। एक समय था जब इनका चलंती होता था, मतलब ये बहुत चलते थे, बहुत चलते बोलते तो बहुत डिमांड में थे। उस टाइम बहुत सारे ब्रीडर इनको ब्रीड करते थे, बहुत सारे अलग-अलग डिफरेंट डिफरेंट कलर देखने को मिलता था डॉग शो में। बट अभी क्या हो गया है, डॉग शो में आप जाओगे तो cocker spaniel आपको दिखता है, बट ब्लैक में, फुल ब्लैक में दिखेगा या फुल गोल्डन गोल्डन कलर में दिखेगा। गोल्डन कलर में भी बहुत सारे शेड आते हैं, लाइट शेड, मीडियम शेड या वाइट गोल्डन में।
या फुल डार्क में। तो जो फुल डार्क होता है अभी डिमांड फुल है, बहुत डिमांड किया जा रहा है, बहुत बहुत लोग को पसंद आ रहा है। तो गोल्डन जो कलर होता है वो एकमात्र चल रहा है। ब्लैक का भी अभी चलंती बहुत कम हो गया है। यदि आपके पास जो ब्लैक है उनका पपीज़ काफ़ी लो प्राइस में सेल होता है या बहुत कम प्राइस में सेल होता है यदि वो के सी आर रजिस्टर्ड ना, ना हो तो। बट इनका जो कलर की बात की जाए तो एटलीस्ट मुझे पता, जहाँ तक मुझे पता है वो ट्वेल्व कलर तक आते हैं, उससे भी ज़्यादा हो सकता है। बहुत डिफरेंट कलर में आते हैं, ब्लैक वाइट में, फुल ब्लैक में, गोल्डन में, वाइट शेड में, उसके बाद बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट कलर में आते हैं। तो ये एक ऐसा डॉग ब्रीड है जो कि स्पेशली हंटिंग के लिए ब्रीड किया गया था और इसको बहुत अच्छे तरीके से ब्रीड किया गया था क्योंकि बहुत डिफरेंट कलर में आता है। जैसे कि कुछ कुछ डॉग ब्रीड होते हैं जैसे रॉटवाइलर हुए या गोल्डन रिट्रीवर हुआ, ये सब क्या होता है एक दो कलर में आते हैं, बट ये काफ़ी डिफरेंट कलर में आते हैं। और इनके जो पपीज़ होते हैं बहुत क्यूट लगते हैं, बहुत दिखने में बहुत अच्छे लगते हैं। और ये ऐसा भी बहुत सारे जगह में आप देखोगे कि इनका जो टेल को क्रॉप किया जाता है, जैसे कि डॉबरमैन होता है वो जब पपीज़ होते हैं, पपीज़ जब बर्थ होता है उनका टेल के साथ वो बर्थ होते हैं, बट उनके साथ उसके बाद क्या करता है रबर बैंड बांध दिया जाता है, तो उनके बाद वो जो टेल होता है वो छोटा हो जाता है। जैसे कि आप इस वीडियोस में देख सकते हो कि पपीज़ जो हुए हैं वो पपीज़ छोटे हुए हैं और उनके साथ वो टेल है, जैसे डॉबरमैन के साथ होता है। उसके बाद कुछ दिन के बाद, कुछ वीक के बाद इनको रबर बैंड बांध दिया जाएगा, तो आस्ते आस्ते वो जो टेल है वो कट के निकल जाएगा, कट के साइड हो जाएगा, उनको पेन भी नहीं होगा और उनको दर्द भी नहीं होगा। ठीक है, तो इस प्रोसेस से आपको डॉग को रखा जाता है। अब बात करते हैं इनके हेल्थ इशू के ऊपर। तो हेल्थ इशू ऐसा बहुत नॉर्मल हेल्थ इशू है जैसे कि डॉग के ऊपर आता है, बहुत कम हेल्थ इशू है। वैसा कोई मतलब ऐसा कोई परफेक्ट हेल्थ इशू नहीं कि इस डॉग ब्रीड को ये हेल्थ इशू आने वाला है इन फ्यूचर में, तो ऐसा कुछ नहीं है। आप अपने डॉग को अच्छे से रखोगे, अच्छे से घुमाओगे फिराओगे। ये डॉग ब्रीड ऐसा है कि इसको आप ऑल टाइम केज करके नहीं रख सकते हो। एक मीडियम साइज़ का डॉग ब्रीड है, आपके पास टू बी एच के या छोटा घर भी है, अपार्टमेंट है, तो वो घूरता फिरता रहेगा, एडजस्टमेंट करके रहेगा, बहुत प्यारा से, बहुत घर के हर एक फैमिली मेम्बर के साथ एडजस्ट हो जाएगा। तो अब इसको खोल के रखो, सब समय चेनिंग करके कभी भी cocker spaniel को नहीं रखा जाता है, उसे आप खोल के रखो, वो घर पे रहेगा, उनका जो हेल्थ था वो भी बहुत अच्छा होगा। यदि मेरी एक्सपीरियंस की बात की तो मैंने ऐसे दो तीन cocker spaniel देखा है जिनके फोर्टीन पपीज़ भी होते हैं।
इनका जो पपी का रेशियो है बहुत ज़्यादा होता है, बहुत ज़्यादा, 11, 14, 8, 9 टाइप का या 7, 8 इस टाइप के पपी रेशियो होते हैं। तो बहुत सारे मैंने ऐसे डॉग देखे हैं जो इनका 14 पपी, 11 पपी, मेरे एक्सपीरियंस के आधार पे मैंने फर्स्ट डिलीवरी भी करवाया है 11 पपी को, ठीक है। तो ऐसे बहुत सारे यदि पपी लीटर का साइज़ देखें तो बहुत काफ़ी बड़ा होता है। जैसे कि दूसरे डॉग में होते हैं, बीगल में होते हैं 6 पपीज़ एटलीस्ट होता है, ए एस 7 पपी तक होता है। यदि आप टॉय पॉम की बात की जाए तो उनका एक पपी होता है, 2 पपी होता है, तो वो छोटे भी बहुत होते हैं। तो इनका जो है मीडियम साइज़ का बहुत पपी अच्छा होता है। यदि आप ब्रीडिंग के लिए लेना चाहते हो, कोई भी डॉग आप ब्रीडिंग के लिए लेना चाहते हो तो ब्रीडिंग के लिए बहुत अच्छा होता है। जैसे कि हमारे कोलकाता में यदि कोई ब्रीडिंग के लिए cocker spaniel लेता है तो वो कलर चूज़ करता है गोल्डन, गोल्डन कलर बहुत डिमांड होता है। यदि आप उसे चूज़ करोगे तो वो बहुत अच्छा होता है। और इनका जो डाइट होता है बहुत कम होता है ब्रीडिंग के लिए, इनका डाइट जो होता है वो बहुत कम होता है। अच्छा डाइट देना पड़ता है इनको। चिकन के साथ राइस दोगे या ड्राई फ्रूट दे रहे हो आप, उसके साथ वर्जिन कोकोनट ऑयल आप मिला सकते हो, मिक्स कर सकते हो, या अलग सप्लीमेंट यूज़ कर सकते हो जो कि ओमेगा थ्री ओमेगा सिक्स के लिए बेनिफिट है। उसके बाद नियमित आधार पे आप मल्टीविटामिन कैल्शियम यूज़ कर सकते हो। बहुत ज़्यादा डॉग, लंबा चौड़ा डॉग ब्रीड नहीं है कि आप इसको बहुत ज़्यादा कैल्शियम दोगे या बहुत ज़्यादा मल्टीविटामिन दोगे, मल्टीविटामिन बेसी दो, दो, दे दोगे तो क्या होगा, ये मोटा हो जाएगा। तो वो भी लिमिट लिमिट पे आपको देना पड़ता है। तो वीडियो यदि पसंद आए फ्रेंड तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें और अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर कर दें। और एक बात, यदि आप मुझसे जुड़ना चाहते हैं, मुझे मुझसे बात करना चाहते हैं, कोई भी डॉग के रिगार्डिंग कोई भी क्वेश्चन हो आपके मन पे, क्वालिटी के ऊपर, क्वालिटी चेक कराने के ऊपर, या आपका डॉग वोमिटिंग कर रहा है, या आपका डॉग को फीवर आ चुका है, या कोई भी प्रॉब्लम हो आपके डॉग को, तो आप मुझसे पर्सनली बात कर सकते हैं। मेरा इंस्टाग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल रहा है, स्क्रीन में भी दिख रहा होगा, करणवीर एट डबल सेवन ज़ीरो। तो वहाँ जाके आप डायरेक्ट मुझे मैसेज कर सकते हो। हो सके बहुत सारे मैसेज पेंडिंग होता है तो आपको लेट रिप्लाई दूंगा, बट आपको ज़रूर से ज़रूर 1 से 2 दिन में आपको रिप्लाई ज़रूर दूंगा। तो वहाँ पर आप बात कर सकते हो। और मेरा फेसबुक पे पेज है pets plaza के नाम पे, वहाँ जाके आप ये फॉलो कर सकते हैं। बहुत डिफरेंट डिफरेंट ब्रीडर आपसे जुड़ सकते हैं, आप बहुत एक्सपीरियंस बंदे से भी आप मिल सकते हो। और एक ग्रुप है pets plaza के नाम पे, वहाँ पर भी आप जाकर फॉलो कर सकते हो फेसबुक पे। तो आप डिफरेंट डिफरेंट पर्सन से या डॉग ब्रीडर से या आप पर्सनली कोई डॉग को बाई करना चाहते हो, वहाँ से आप बाई कर सकते हो। तो मिलते हैं एक नेक्स्ट अनदर वीडियो के साथ। अभी के लिए जय हिंद, वंदे मातरम फ्रेंड।